हेलो साथियों आप सभी का अपने चैनल अभी हुद एकडमी में स्वागत है मैं होगे इस्तिवारी आज बात करने वाले हैं यहां पर दाली गई है सबसे पहले बात करें यहां पर टॉर्जन हर्स टॉर्जन हर्स क्या है एक मैली सियस प्रोग्राम है यानि यह प्रकार का यह वैरस है क्या है एक प्रकार का यह वैरस है तो इसमें जो आप संद्य आ गया है कि यह जब मैली सियस प्रोग्राम बिल्कुल या एक दुर्भावना पूर्ड यानि खराप प्रोग्राम है यह सही है एकडम और उसके बाद कैन ट्रांसफर दा इंफॉर्मेशन फ्राम इंटर फाइल रहेंगी तो किसी दूसरे कम्प्रियूटर में ट्रांसफर किया जाता है और तीसरा क्या है आपके सिस्टम का नीयंद्चर दूसरे को प्रडान करता है बिल्कुल सभी बात है कि जो टौजन हार्स है यहाँ ऐसा सबटवेर है कि जो आपके एक computer का system पूरे दूसरी को provide कर देता है जैसा कि अगर आप team viewer की बात करेंगे सेम ऐसा ही है लेकिन team viewer एक software है वो hack वाला नहीं है वो iris नहीं है software है जबकि torgen horse एक प्रकार का सव एक प्रकार का malicious software है तो इसमें आपका जो system है वो दूसरे को प्रदान कर देता है भाई आप आओ यहां पर काम करो torgen horse जैसा कि आप horse की नाम से जानते हैं जाना ही जाता है horse torgen horse इस पे यह खुद encrypted नहीं करता है यह system में आपके आता है किसी ना किसी माध्यम से whatsapp की माध्यम से कोई link के माध्यम से आप बहुत जाएंगे वहाँ पर इस पे चढ़के अन्य जो वाइरस होते हैं वन्य वाइरस के मितलब जो आपके और अधर वाइरस होते हैं वह सबी हाँ पर आपको देखे नहीं को मिलेंगा वाइरस कई परकार के होते हैं इसमें बात करें तो वाइरस आपके एक वाइरस आयलाव्यू नाम के वाइरस आया हुआ था बहुत पहले उसके लामा आपके जो headwear होता है रूट कित होते हैं यह जो वाइरस आते हैं यह सब इसके उपर चड़की आते हैं अगर एक आप सुने होंगे रैंसम वेयर सुना होगा यह इस्पाई वेयर जो होता है इस्पाई वेयर मतलब छुपकर जो निगरानी करता है आपके कामों की वाइस्पाई वेयर होता है यह सब क्या होते हैं। वाइरस होते हैं अगर नोट करना चाहते हैं DRS है यानि कि MALWAYर क्या होते हैं प्राइब के टइप क्या है एक ड़्रस है एड्र8 हैुरteelु किया है स्प्लीयर है है रेंसम टौर्जिन हार्स है remote access है उसके बाद warm है की logger है इतने जो है main आपके virus या virus नहीं कर सकते हैं इसको आप malicious software बोल सकते हैं malware बोल सकते है virus नहीं वाइरस खुद एक परकार का अलग से software है अलग परकार का एक malware है तो टाइप आप मालबेयर हैं ये चार दस तस टाइप हैं जो होंगे वो आपके इंपोर्टन थे आप इसको लिख सकते हैं यानि कि इसमें जो तीनों सही होंगे आपसर नंबर इसमें जो हो जाएगा A B C D उसके पाद अगला कोश्चन है इसमें अगला कोश्चन में कोश्चन नंबर 54 इसमें अगर आपने पढ़ा है तो अच्छी बात है नहीं पढ़ा है तो मान के चलिए आजाएगा तो आप इसको छोड़ सकते हैं कंप्यूटर में और पांच कोश्चन आता है तो पांच में अगर दो तीन कोश्चन कर लें जाता तो बहुत अच्छी बात है और हंडिट परसेंट है आप दो तो एक दो कोईशन दो करी ले जाओगे पास में से जो मैंने टॉपिक बताया है अगर उसको आपने कंप्लेट किया होगा जिस व्यक्त को आप राध्यकृत पहुच टॉपिक कहां बताए है जो टेलिग्राम चैनल चलता है महाँ पर बताए है जोइन कर सकते हो टेलिग्राम चैनल पर डेली कुछ होती ही महाँ पर जिस व्यक्त को अप्राधिकृत पहुच प्राप्त होती है वह महत्पूर आपड़ों को नश्ट कर देता है बिल्कुल सही बात है अगर आपके अंदर कोई आ गया उससे संबंदित कोई आपके पास कोई डाटा है तो उसको डिश्ट्रइक करेगा ही वैध पयोकता किसी वाएं कार करता है आप कुछ दे रहे हो मतलब कोई कमांड दे रहे है अपनी कंप्यूठर को अपने केमयय नहीं नहीं रहा है इनकारप कर दे रहा है एक्सेश नहीं पा रहा है अत्मा उन प्रत्य इसा है आपके computer में आएगा जो आपकी system होगा उसको तोड़ देगा उसमें जो आपके important data होगा उसको delete कर देगा उसको या तो अपने पास ले लेगा या तो डिश्ट्वाय गड़ेगा, ये cracker का काम है cracker भी एक प्रकार का है, hackers है हैक ही जो किया जाता है भ olabilir term में यूज़ किया जाता है, nowhere कि किया जाता है जमडेखर जो hackers है, ये अच्छे hackers भी होते हैं खराब भी hackers, hackers यानि कि एक good ethical hacking के बार ethical की चीज़ एक ethical की बात की जाती है कि में और अने ethical जो होता ग्रेकर होता और यहां पर पहला आपसे नम वाइट हैकर जो होता है यह ethical हैकिंग होती है जो हमारे system में रहते हैं hackers उनकी वो जो है करते हैं system को वाइट है वाइट है कर कहलाते है अगे चलते हैं अगला question कि डिक स्टाप पर तुर्म लॉटने के लिए साट कट की का उपयोग जो करते हैं बिंडोज प्लस डी यूज करते हैं question number 69 है बिब ब्राउजर नहीं है the following which is not a बिब ब्राउजर that that is a Google Google is a search engine and other option is a बिब ब्राउजर बिब ब्राउजर होता क्या एक application होता है क्या होता है application apps होते हैं बिब ब्राउजर और जो search engine होता है कोई app नहीं होता है इसको जागे अब search कर सकते हो जो application की रूप में आते हैं ज्यादा तर वो क्या होते हैं search engine वो क्या कहलाते हैं बिब ब्राउजर ही कहलाते हैं जैसे Google का Google Chrome है ब्राउजर ब्राउजर की बात करें तो आपके safari हुआ उसके लामा ओपेरा मीनी हुआ यूसी ब्राउजर हुआ यह सब क्या है आपके लिख सकते हुआ ओपेरा मीनी या ओपेरा ब्राउजर मोजिला फाक्स फायर एमस इंटरनेट एक्स्प्लोरर गूगल क्रोम एपल का safari उसके बाद टॉर और एक एज यह लिख सकते हो और भी है आप सच कर लोगे गूगल पर मिल जाएगो उसके लामा जो आपके search engine उसमें गूगल याहू बिंग और डगडग गो डगडग गो उसके बाद बैंडो यह इसके आपके search engine है इसको आप लिख सकते हो आगे चलते हैं सेवंटी नंबर माइक्रोसाफ्ट विंडो में बिभिन अप्लिकेशन और दस्तावेजों को दरसाया जाता है जो माइक्रोसाफ्ट देखो गिना उसमें आपके अप्लिकेशनक देckते क्या बना रहता या ऐकन बना रहता है ओपॉल्डर क लिख रहता है ऑसे फोल्डर का अलग बना रहता है गीगानेट इथरनेट द्वारा दी जाने वाली अधिक्तम गति क्या है एक हजार यम्मी पीए से आपसे नमबड़ी जे राइट एंसर आगे चलते हैं MS Outlook यानि कि in MS Outlook your inbox contain more than 5000 emails आपके Inbox में यानि कि कौन सा Outlook किसका है Microsoft Wear का है जिसमें Outlook चलता है तो उसमें आपके email में inbox जो है उसमें आपके 5000 email आए हुए हैं अब उसमें से कई आपके boss से संबंदित हैं और उसमें कई अनलगनक सामिल है यानि कई चीजें रखी गई हैं attachment है किसी में कोई file किसी में कोई photo किसी में कोई video रखी गई है the fastest way to find the one huge video files is तो आपको क्या करना है सबसे विसाल video सबसे बड़ा size में जो सबसे बड़ा video हो इसको ढोड़ना है तो उसके लिए आप क्या करोगे सबसे पहले आप क्लिक करोगे select करो select करने के बाद उसमें triple जो पॉइंट रहे तो इस पर क्लिक करके आप वहाँ पर size mention कर दोगे according to size जो सबसे बड़ा video रहेगा सबसे आगे आपको दिखना सुरू हो जाएगा तो आपसे नंबर इसमें जो दिखेगा आपका कि नंबर चार ना सर्चांदा वर्ड वीडियो नहीं कोजिंग भाई क्लिक आल अर्रेंजमेंट वीडियो एंड लुक फार मैक साइज कि आई थिंक वीडियो के इंसर्विस करें अधिकतम अधिकतम आकार देखें हो सकता है यह भी ठीक है कि नहीं ये मेल की बात नहीं करहें रहें वीडियो की बात कर रहें हैं क्लिक आल अग आरेंज बार डाटेच्मेंट लुक नहीं यह भी गलंत है यह जल्दिस मिलबग छाए विदおお अरेंज बार्ञ लाहर्ड पिर लॉस्ट साइज इंद लुक नेक्स्ट तीन आउट्लुक कमांड ले जिनका उप्योग आप दूसरे दिन उच प्रात्मिक्ता केंद्र पाथ उच प्रात्मिक्ता को टागल करने के लिए अक्सर करते इन तीन आदेशों को समय पर कैसे धिश्चमान रखा जाए ऐसा गरते हैं इसमें कुईक एक्सिस बार ह अगला नेक्स्ट कुश्चन निम्लिकित इकाई जो उप्योग करता से प्राप्त डेटा को कम्प्योटर के समझने योग प्रारोप में परिवर्थित करने के लिए जिम्मेदार है इनपूट के द्वारा ही आप किसी चीज को इस लायक बनाते हो कि उसको आप उसको समझाय जा सके यानि इनपूट के नाम आपको लिखने है तो आपको दिखाई देता है जो आपको सुनाई देता है वह और जो आपके इनपूट है उसमें आपके जो होते हैं वह आपके जिससे आप बोलती है आप सुनते हों आज क्लिए बस इतना है फिर मिलत नğimiz थेंक्या फर वाची